हेलो डियर स्टूडेंट, जैसा कि पहले हमने साइकस के मॉर्फोलॉजी के बारे में पढ़ा और साइकस के रूट स्टेम और लीफ की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में पढ़ा और देन उसके बाद में हमने रूट के एनाटॉमी के बारे में पढ़ा। Today we are discussing the anatomical part of leaf. Leaf को सबसे पहले अगर हमें समझना है तो उससे पहले हमें हाँ, जैसे कि आपको पहले भी बताया इसमें कि there is two type of leaves, foliage leaves और स्केली लीव्स होती है। फोलिएज लीव्स जो जिसके बीच में एक रैकिस होता है और दोनों तरफ इसमें लीफलेट होती है। और देन स्केली लीव्स जो होती है जो डेवलपिंग जो शूट्स है उसको प्रोटेक्शन प्रदान करती है। तो यहाँ पे जब इनकी एनाटॉमिकल स्टडी की अगर हम बात करें, अगर इसकी टीएस जब हम लीफलेट का काटते हैं तब हमें बहुत सारी चीज़ें इससे दिखाई देती है। तो फोलिएज लीव्स जो हैं, एक तो डोर्सी वेंट्रल होती है, मतलब दोनों तरफ की सतह को हम आसानी से पहचान सकते हैं और स्ट्रॉन्गली जीरोफिटिक कैरेक्टरिस्टिक ये दर्शाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके ये, ये अपर एपिडर्मिस है, देन ये लोअर एपिडर्मिस है और अपर और लोअर एपिडर्मिस आसानी से हम पहचान सकते हैं। और जब इसका हम टीएस काटते हैं लीफलेट का, this is the T TS of the leaflet, तो वहाँ पे ये थिक वॉल्ड हाईली क्यूटिकलाइज एपिडर्मिस होती है सबसे बाहर की तरफ, बहुत क्यूटिकल की थिक लेयर होती है। Upper epidermis is continuous by lower epidermis is interrupted by stomatas. This is आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अपर एपिडर्मिस है और ये लोअर एपिडर्मिस है। तो स्टोमेटा सिर्फ लोअर एपिडर्मिस में ही पाए जाते हैं और जो स्टोमेटा है वो हैप्लोचिलिक प्रकार के होते हैं, दैट इज़ इम्पोर्टेंट. एक तो जिम्नोस्पर्म में दो प्रकार के स्टोमेटाज को हम रिकॉग्नाइज करते हैं, हैप्लोचिलिक और सिंडेटोचिलिक। अगर गार्ड सेल और सब्सिडियरी सेल का उद्भव एक ही सेल से होता है then it is known as the sub syndactylic, और अगर दोनों का उद्भव अलग-अलग मदर सेल से होता है then it is known as the haplochilic. तो इसमें आ, बिल्कुल बहुत ही सघन स्टोमेटाज पाए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। और दो गार्ड सेल्स होती है और उस दो गार्ड सेल्स के चारों तरफ आठ से दस सब्सिडियरी सेल्स उसमें एक रिंग अरेंज करती है। हाइपोडर्मिस एक दो लेयर्ड होती है, इसमें पाई जाती है मिडरिब में। अगर यहाँ देखेंगे हमें, this is the hypo layered, ये हाइपोडर्मिस है और ये स्क्लेरेनकाइमेटस होती है। और उसके बाद में अगर हम देखेंगे तो इसमें The hypodermal cells are thick walled highly lignified होती है। The mesophyll are differentiated into palisade और स्पंजी पेरेन्काइमा। ये पैलिसेड सेल्स हैं जो इलोंगेटेड सेल्स होती है और नीचे जो ये राउंड राउंड है ये ये स्पंजी मीजोफिल्स है। The palisade cells are arranged ये वर्टिकली होती है below the hypodermis and these cells have long long fibrous thickening that makes them resistant against the external radial and longitudinal pressure. जो भी प्रेशर होता है उसको ये सहन कर सकती है। और जो लोअर मीजोफिल है स्पंजी पेरेन्काइमेटस सेल्स होती है उसमें बहुत सारे एक तो इंटर सेलुलर स्पेसेस पाए जाते हैं। Then उसके बाद में डिस्कशन कर रहे हैं इसकी जो जो स्टील रीजन है, जो वैस्कुलर बंडल हैं वो डिप्लोजाइलिक इन नेचर होते हैं, made up of broad triangular centripetal exarch metaxylem होता है और दो small patches of centrifugal centrifugal endarch primary xylem होता है। The centripetal xylem is separated from centrifugal xylem by a few parenchymatous cells. कुछ parenchymatous cells से ये सेपरेटेड रहते हैं एक दूसरे से। आ, इसको हम ट्रांसफ्यूजन टिश्यूज़ कहते हैं जिसको। इसके अलावा कुछ ये एसेसरीज, ये जो लाइन नज़र आती है सेल्स की बिल्कुल मिडिल में, तो इसको हम एसेसरीज ट्रांसफ्यूजन टिश्यूज़ कहते हैं जो कोने तक जाते हैं। इसके अलावा जब हम इसकी रैकिस की ये हो गया तो इसमें अगर हम देखेंगे इसमें तो अगर जीरोफिटिक कैरेक्टरिस्टिक अगर आप देखेंगे तो अपर एपिडर्मिस, अपर एपिडर्मिस के नीचे एक तो स्क्लेरेन्काइमेटस हाइपोडर्मिस पाई जाती है। Then उसके बाद में जो स्टोमेटाज होते हैं और जो एपिडर्मिस दोनों साइड की होती है इसमें बहुत थिक क्यूटिकल की लेयर पाई जाती है। और थर्ड जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है ज़ीरोफिटिक कैरेक्टर वो है स्टोमेटा। बहुत ही सकन स्टोमेटाज पाए जाते हैं ताकि वाटर का जो इवापोरेशन है वो बहुत से कम हो। इसके अलावा जैसे हम इसके अगर हम रेकिस की हम बात करते हैं तो रेकिस में रेकिस का अगर हम टीएस की हम बात करते हैं तब इसमें हमें ये this is the diagram of ये लीफलेट, ये रैकिस का है और ये फुली लीफलेट का एक डायग्राम है जिसको आप और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि जब हम लीफ का टीएस काटते हैं तब ये देखिएगा दोनों साइड पे ये कॉर्नर मुड़े हुए हैं इसके, और ये डायग्रामेटिकल है और डायग्रामेटिकल में भी हमें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रही है। ये बीच का स्टील रीजन्स है, ये दोनों जो बिल्कुल बीच में ये सेंट्रीपिटल जाइलम है और इसके दो पैचेज है दोनों तरफ वो हैं, सेंट्रीफ्यूगल जाइलम है और इसके नीचे की साइड पे ये फ्लोएम रीजन है। Then उसके बाद में ये पूरा बंडल शीथ पूरे वेस्कुलर बंडल को कवर्ड किए रहते हैं। अप, अपर जो मिडरिब रीजन है वो थोड़ा बल्बस रहता है और ये जो दोनों साइड पे जा कर के थोड़ा सा करली ये रहती है। और ये इसका this is another T S of the same leaflet और इसमें बहुत सारी चीज़ें हमें क्लियरली दिखाई देती है। कैम्बियम होती है, इनएक्टिव कैम्बियम होती है, सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है इसमें। आ, ये रैकिस रैकिस की अगर हम बात करें तो इसमें एक तो जो आउटलाइन है जनरली सर्कुलर आउटलाइन बनाते हैं और इसमें जो टिपिकल जो इसका आइडेंटिफिकेशन कैरेक्टर है वो है कि इसमें जो वैस्कुलर बंडल्स होते हैं वो ओमेगा शेप में इन्वर्टेड ओमा के रूप में ये हमें ये अरेंज रहते हैं बिल्कुल इसमें रैकिस में। इसमें थोड़े से सही नहीं है, बाकी ये बिल्कुल एक ओमेगा शेप ये बनाते हैं। और इसमें भी सेकेंड स्टोमेटाज पाए जाते हैं, ये भी फोटोसिंथेसिस का काम करती है। और इसमें भी जो हाइपोडर्मिस है वो स्क्लेरेनकाइमेटस पाई जाती है। जैसे अगर इसका एक छोटे से पार्ट का this is outline, और ये अगर इसका देखेंगे यहाँ पे तो हमें ये ऊपर क्यूटिकल है, then upper epidermis है, then chlorenchyma, then sclerenchymatous hypodermis है। ये बहुत ही आ, आ, बड़ा रीजन्स होता है। Then उसके बाद में कॉर्टेक्स टिश्यू या ग्राउंड टिश्यूज होते हैं और उसमें म्यूसिलेजिनस डक्ट होती है। और फिर जो वैस्कुलर बंडल हैं, वैस्कुलर बंडल के चारों तरफ बंडल शीथ होता है और उसमें दोनों ही डिप्लोजाइलिक कंडीशंस पाई जाती है, सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम। और इसमें भी अलग अलग जैसे सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम किस रैकिस में किस जगह से हम उसका सेक्शन काटते हैं उससे हमें पता चलता है कि ये धीरे धीरे जो सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम है इसकी मात्रा कम ज़्यादा होती रहती है। तो हम किस जगह से रैकिस का टीएस काटते हैं उसके आधार पर हमें सेंट्रीफ्यूगल जाइलम कितने मात्रा मिलेगा और सेंट्रीपिटल जाइलम कितने मात्रा मिलेगा ये हमें पता चल जाता है।
तो साइकस तो इसमें जो मेन जो कैरेक्टर है वो हमें जो याद रखना है, एक तो इसमें जो वैस्कुलर बंडल हैं पूरे जो रैकिस है उसमें ये इन्वर्ट ये इन्वर्टेड ग्रीक लेटर या ओमेगा लेटर की तरह ये हमें नज़र आता है। और जो इसमें जो वैस्कुलर बंडल पाए जाते हैं वो कैसे होते हैं, कंजोइट होते हैं, कोलेटरल कोलेटरल होते हैं, ओपन होते हैं, वियरिंग बोथ सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपिटल जाइलम जैसा भी फैला है। तो ये डिप्लोजाइलिक कंडीशंस इसमें पाई जाती है। नेक्स्ट वीडियो में we will discuss about the anatomy of stem.